खुद पर कर यकीन, मंजिल की ओर चल दे, ना हो हताश परेशान, अपने इरादों को बल दे। आइए दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत ही शानदार और खास, दोस्तों अगर आप ग्रामीण परिवेश से परिवेश में रहते हो तो आपके लिए बहुत ही शानदार ये क्लास, ये वीडियो होने वाली है, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही शानदार यहाँ पर स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम, जिसके तहत आपको यहाँ पर जॉब ऑफर की जाएगी। दोस्तों यहाँ पर ग्रामीण उद्यमिता विकास निगम द्वारा आप सभी को यहाँ पर एक गवर्नमेंट के तहत आपको जो है यहाँ पर एक स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाया जा रहा है, जिसके तहत आपको यहाँ पर जो है बहुत ही अच्छा यहाँ पर शानदार अपॉर्चुनिटी है, कैरियर अपॉर्चुनिटी है। तो आइए दोस्तों, ये क्या चीज है, किसके अंदर किस तरीके से अप्लाई करना होगा, तो वो सारी चीजों के अपन यहाँ पर डिस्कस करेंगे बहुत ही शानदार तरीके से। सेशन को बिल्कुल देखिएगा दोस्तों, क्योंकि इसके अंदर हो सकता है आपका कैरियर बन जाए। देखिएगा दोस्तों, यहां पर आप सभी के सामने ये गवर्नमेंट की साइट है और गवर्नमेंट की साइट पर जाकर ही मैं आपको ये पूरी की पूरी चीजें बता रहा हूं, बिल्कुल ऑथेंटिक चीजें हैं। देखिएगा दोस्तों, कैरियर उद्यमिता यानी कि उद्यमिता, यहां पर ग्रामीण उद्यमिता विकास निगम, इसके अंदर आप कैसे आवेदन कर सकते हैं, क्या प्रोसेस रहेगा और किस तरीके की जॉब आपको ऑफर मिलेगी। दोस्तों देखिएगा दोस्तों, यहां पर ये आपका पूरी की पूरी साइट है जिसको मैं इस तरीके से स्क्रॉल कर रहा हूं। यहां पर आप आवेदन कर सकते हैं। आवेदन कैसे करें, सबसे पहले यही आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर आवेदन कैसे करें। साफ साफ यहां पर लिखा हुआ है कि आवेदन कैसे करें, सरल चार चरणों की प्रक्रिया को पालन करके आप आवेदन कर सकते हो, जिसके अंदर आप स्टेप वन, स्टेप टू, स्टेप थ्री और स्टेप फोर को पार करके आप अपना जो है एप्लीकेशन फॉर्म यहां पर भर सकते हो। देखिए दोस्तों, स्टेप वन में आपको क्या चीजें करनी होगी, ईमेल के साथ रजिस्टर करना है और अपने फोन नंबर और अपना नाम, अपना नाम डालना है, अपने फोन नंबर डालना है ईमेल के साथ और रजिस्टर आपको करना है। जब आप इन ये सारी डिटेल आप यहां पर कर देते हो तो आपको यहां पर फर्स्ट स्टेप आपका क्लियर हो जाएगा। सेकंड स्टेप के अंदर आपको क्या करना है, सेकंड स्टेप के अंदर अपनी पसंद का जॉब चुने। ये बहुत अच्छा यहां पर ऑप्शन दिया गया है। हो सकता है दोस्तों आपकी पसंद की जॉब हो सकती है टीचिंग हो सकती है, हो सकता है आपकी पसंद की जॉब किसी कंप्यूटर फील्ड में हो सकता है कि आप जो है दोस्तों अलग अलग कैटेगरी के अंदर आपकी पसंद हो सकती है, तो उसके हिसाब से आप यहां पर जॉब सेलेक्ट कर सकते हो। स्टेप थ्री के अंदर क्या होगा सर, तो स्टेप थ्री के अंदर आपका होगा अपना विवरण और दस्तावेज आपको देना है, अपना विवरण और दस्तावेज आपको देना है। स्टेप फोर के अंदर पंजीकरण शुल्क का भुगतान करें, जो भी यहां पर न्यूनतम पंजीकरण शुल्क है वो आपको भुगतान करना है। और इस तरीके से चार स्टेप के जरिए आप यहां पर आपका आवेदन स्वीकार कर लिया जाएगा।
अब क्या होगा सर, किस तरीके की वैकेंसीज इसके अंदर आएगी उसके बारे में भी हमें बता दीजिएगा। बिल्कुल आपको बताएंगे, बिल्कुल आप ही के लिए है पूरा का पूरा प्रोग्राम। देखिएगा दोस्तों, इसके अंदर अगर अपन चर्चा करते हैं तो एक स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम है। हो सकता है दोस्तों स्किल डेवलपमेंट का मतलब है कि आपके अंदर एक ऐसी हॉबी को जगाना है जो आप कर सकते हो और अपने परिवार को पाल सकते हो। हो सकता है दोस्तों आप अगर मेल या फीमेल हो, जैसे फीमेल के अक्सर ये होता है कि जैसे फीमेल के अंदर इंटरेस्ट हो कि वो एक सिलाई मशीन चलाकर अपना घर चला सकती है, लेकिन उसको कोई सिखाने वाला नहीं मिल रहा, उसके लिए गवर्नमेंट ने यहाँ पर ये स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाया है। तो आपको यहाँ पर ट्रेनिंग भी दी जाएगी प्रॉपर रूप से। हो सकता है आपकी ऑनलाइन ट्रेनिंग हो, ऑफलाइन ट्रेनिंग हो, इसका आपसे कोई शुल्क नहीं लिया जाएगा। बिल्कुल साफ साफ वेबसाइट पर दिया गया है, मैं आपको अभी पूरा प्रूफ के साथ बताने वाला हूं। हो सकता है दोस्तों आप बिल्कुल आप जो है आपको हो सकता है कि इलेक्ट्रिशियन का शौक हो तो आपको यहां पर पूरा काम सिखाया जाएगा और आपको यहां पर जॉब ऑफर भी दी जाएगी। बिल्कुल यहां पर कंप्यूटर के लिए यहां पर जो है दोस्तों बिल्कुल स्टूडेंट लाइफ में आपको कुछ भी जो देखो सीखते हैं ना तो वो स्टूडेंट लाइफ ही होती है। भले से आप 40 साल के हो, 50 साल के हो, अगर आप कुछ सीख रहे हो तो वो स्टूडेंट लाइफ ही होती है। और यहां पर इस तरीके से आपको अब देखो दोस्तों इस साइट के अंदर अपन ने ये सारा आवेदन कैसे करें ये सब कुछ अपन ने सीखा है। अब देखिएगा यहां पर अपन चलते हैं वैकेंसीज। अब आता है अपने कि सर ये तो बता रहे हो लेकिन वैकेंसीज कैसे अप्लाई करें, क्या है वैकेंसीज के बारे में भी मैं बताएगा। देखिएगा दोस्तों यहां पर जो है जॉब, यहां पर जॉब का ऑप्शन खुला है, बिल्कुल यहां पर देखिएगा सिलेक्शन प्रोसेस, सिलेक्शन प्रोसेस, यहां पर कोई आपका एग्जाम नहीं होने वाला, साफ साफ लिखा हुआ है आपका इंटरव्यू होगा। हो सकता है आप कंप्यूटर के लिए आपने अप्लाई किया हो तो आपको कंप्यूटर के बारे में आपको बताना होगा, वो कंप्यूटर के बारे में आपको कुछ भी पूछ सकते हैं। एक होता है स्किल टेस्ट जिसके अंदर आपको हो सकता है टाइपिंग टेस्ट करवा ले, हो सकता है आपको सामने बिठाकर जो है कंप्यूटर चला दे कि भाई इसके अंदर कंप्यूटर में क्या क्या चीजें होती है। जब ये प्रोसेस आपका कंप्लीट हो जाता है तो आपका सिलेक्शन यहां पर कंप्लीट हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों टर्म एंड कंडीशंस क्या है, आप किस तरीके से यहां पर अप्लाई करोगे। तो यहां पर आपको इसके लिए रजिस्ट्रेशन फीस देना होगा और रजिस्ट्रेशन फीस जो है वो जनरल और ओबीसी के लिए चार सौ पैंतीस रुपए यहां पर रहेगी दोस्तों। Registration fees for ST SC PH physical handicap, यहां पर आपको दो सौ पिचहत्तर रुपए registration fees is not refundable. आपको जब आप यहां पर रजिस्ट्रेशन कर दोगे तो आपका रिफंडेबल नहीं है, इसलिए बिल्कुल सोच विचार करके आप यहां पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। अब देखिए दोस्तों यहां पर फिर ये आता है कि सर रिजर्वेशन का भी कुछ है क्या यहां पर? बिल्कुल रिजर्वेशन का यहां पर कुछ है दोस्तों। Reservation for SC ST OBC.
Will be applicable as per central list. जो केंद्र सरकार की लिस्ट आएगी, केंद्र सरकार से जो लिस्ट जारी होती है उसके अनुसार एससी एसटी ओबीसी को यहां पर रिजर्वेशन मिलेगा। एज रिलैक्सेशन भी है, एज रिलैक्सेशन भी है पर government, as per government rules. यानी कि अगर अपन बात करते हैं जो गवर्नमेंट के, भारतीय गवर्नमेंट के जो रूल है उसके हिसाब से आपको एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा। अब देखिएगा आवेदन, ऑनलाइन आवेदन पंजीकरण यानी कि रजिस्ट्रेशन की प्रारंभ तिथि यहां पर 5/9/2023 है एवं ऑनलाइन आवेदन पंजीकरण की अंतिम तिथि संभावित ऑनलाइन परीक्षा का समय 9/10/2023, 9/10/2023 यानी कि 9 अक्टूबर 2023। बिल्कुल स्पेशल नोट बना रखा है, पढ़ेगा मेरे साथ। अगर पदों की संख्या 3 गुना ज्यादा ऑनलाइन आवेदन आ गए तो नगर निगम द्वारा ऑनलाइन परीक्षा आयोजन की जा सकती है, जिसका संभावित समय नवंबर 2023 में होगा। सरकारी गैर सरकारी योजनाओं का लाभ दिलाना, ग्राम उद्यमिता को बढ़ावा देना, पशु बीमा, हेल्थ बीमा, खेती बीमा के अंदर काम करना होगा। स्वच्छ अभियान, ग्रामीण स्वच्छ अभियान के अंदर काम करना होगा। ग्रामीण उद्योगों के लिए registration, funding, production detail, marketing, हर प्रकार की सहायता हेतु सलाह देना। ठीक है, नगर निगम द्वारा ऑनलाइन अथवा ऑफलाइन ट्रेनिंग दी जाएगी जिसका कोई शुल्क नहीं होगा। जैसे आपको कंप्यूटर चलाना सिखा रहे हैं तो आपके कोई शुल्क नहीं है। जैसे आपको यहां पर जैसे जो होता है ना, बहुत सारे जो हैंडीक्राफ्ट वाले जो होते हैं, हैंडीक्राफ्ट का मतलब आपको किसी डिजाइन करना, कोई टोकरी बनाना, कोई क्या करना, वो जो सभी चीजें जिसके अंदर आपका स्किल डेवलपमेंट हो, वो सारी चीजें आपको सिखाई जाएगी। अब देखिएगा दोस्तों यहां पर ग्रामीण उद्योगों के लिए, इसके बाद नगर निगम द्वारा, सॉरी निगम द्वारा ऑनलाइन एवं ऑफलाइन ट्रेनिंग दी जाएगी जिसका कोई शुल्क नहीं है। चाहे सॉरी चुने हुए ग्राम उद्यमिता मित्र ब्लॉक उद्यमिता मित्र के अंदर रिपोर्ट करनी होगी। ब्लॉक उद्यमिता मित्र जिला उद्यमिता अधिकारी के अंदर रिपोर्ट करनी होगी एवं जिला उद्यमिता अधिकारी अपने नोडल अधिकारी को रिपोर्ट करनी होगी। इसके बाद समय समय पर नोडल अधिकारी द्वारा अवगत कराया जाएगा। नोडल अधिकारी जो आपका होता है वो आपको समय समय पर आपको गाइड करेंगे किस तरीके से काम करना है, सारी चीजें। अब देखिएगा इसके बाद यहां पर ग्रामीण उद्यमिता मित्र राजस्थान, जैसे ये पोस्ट है दोस्तों, ग्रामीण उद्यमिता मित्र राजस्थान ये एक पोस्ट है और इसके अंदर 5450 फॉर्म है, मतलब पोस्ट है, ये राजस्थान के लिए है। यहां पर सैलरी जो होगी आपकी 21,500 रुपए इसके अंदर सैलरी है। क्वालिफिकेशन होगी 10,000 रुपए और रजिस्ट्रेशन 5 सितंबर से 9 अक्टूबर तक रजिस्ट्रेशन इसके चलने वाले हैं। एज होगी 18 से 40।
मैंने ऊपर बता दिए एज रिलैक्सेशन वगैरह सब कुछ एज पर गवर्नमेंट रूल होगा। इसके बाद डाटा एंट्री एग्जीक्यूटिव जो राजस्थान के लिए आपको 950 पोस्ट निकाली गई है, जिसके अंदर आपको सैलरी यहां पर जो रहेगी 7,500 रुपए, क्वालिफिकेशन 10वीं पास, रजिस्ट्रेशन 5 सितंबर से 9 अक्टूबर तक यहां पर आपके लिए है दोस्तों, और 18 से 40 आपकी एज होने वाली है। इसके बाद आ जाएगा ब्लॉक उद्यमिता विकास अधिकारी राजस्थान, जिसके अंदर आपको 1950 पोस्टें हैं और सैलरी यहां पर मिलने वाली अच्छी खासी सैलरी दोस्तों 27,500 रुपए, बहुत अच्छा है। अगर ग्रामीण क्षेत्र में अगर 27,500 रुपए आपको मिल रहे हैं, ग्रामीण में रह रहे हो, तो वो कोई कम नहीं है दोस्तों, आप बिल्कुल यहां पर अप्लाई कर सकते हो। क्वालिफिकेशन 12वीं पास, रजिस्ट्रेशन 5 सितंबर टू 9 अक्टूबर 2023 और एज होगी 18 टू 40। मल्टीटास्किंग स्टाफ राजस्थान के अंदर, जिसके अंदर 1740 पोस्ट है, अप्लाई कर सकते हो। सैलरी यहां पर जो रहने वाली है वो सैलरी यहां पर रहने वाली है दोस्तों कितनी, लगभग 25,500 रुपए, ठीक है, इससे कम ज्यादा हो सकती है। यहां पर क्वालिफिकेशन 8वीं पास है, रजिस्ट्रेशन यहां पर 5 सितंबर से 9 अक्टूबर। यहां पर जो दोस्तों सैलरी है वो कम भी हो सकती है, हो सकता है 5,000, 6,000, 10,000, तो ये कम ज्यादा हो सकती है। मल्टीटास्किंग स्टाफ है, जिस तरीके के आप यहां पर काम कर रहे हो उसके हिसाब से। इसके बाद और भी पोस्टें जैसे जिला उद्यमिता विकास अधिकारी, ये अधिकारी की पोस्ट है दोस्तों, जिसके अंदर आप अप्लाई कर सकते हो। 175 पोस्टें हैं और ये राजस्थान के लिए दोस्तों, और यहां पर आपको सैलरी मिलने वाली अच्छी खासी 37,500 रुपए, क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन होगी दोस्तों, रजिस्ट्रेशन 5 सितंबर से 9 अक्टूबर 2023 और एज यहां पर 18 से 40। ठीक है, इस तरीके से आपको बहुत सारे पोस्ट हैं, जैसे जिला उद्यमिता विकास अधिकारी है, ये मध्य प्रदेश के लिए दोस्तों 160 पोस्ट है, वही 33,000 यहाँ पर है, ग्रेजुएशन होना चाहिए आपके पास और 5 सितंबर से 9 अक्टूबर अप्लाई कर सकते हो उद्यमिता। इसके बाद देखो ब्लॉक उद्यमिता विकास अधिकारी मध्य प्रदेश के लिए भी अठारह पोस्ट है, सैलरी आपकी 27,500 रुपए। इस तरीके से आपके लिए मैंने मैंने यहाँ पर पोस्ट, बहुत सारी पोस्ट यहाँ पर दी गई है, तो आप इन सभी के लिए अप्लाई यहाँ पर कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो हम आपको इसके बारे में समय समय पर और बहुत सारी चीजें आपको बताने वाले हैं। बिल्कुल यहाँ पर समय समय पर जो भी नोटिफिकेशन यहाँ से आते हैं वो सारी की सारी चीजें हम आपको बताने वाले हैं। तो आते हैं आपके लिए बहुत ही शानदार एक और चीज लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।